ओम नमः शिवाय। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम Bhavishyavani. आपके साथ मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा, लेकर आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। तो मेष राशि वाले जो जातक हैं उनका समय धन से संबंधित मामलों के लिए समय अनुकूल चल रहा है। अचानक धन कमाने के अवसर मिलने की संभावना है। पढ़ाई में इस सप्ताह आपका प्रदर्शन का, काफी अच्छा साबित होगा और सोने और ज्वेलरी के व्यवसाय से जुड़े लोगों के धन लाभ के योग बन रहे हैं। परिवार में शांति और खुशहाली का माहौल रहेगा। इस समय परिवार में किसी को आपके सहयोग की आवश्यकता है। प्रेम संबंधों को मजबूत करने के लिए सकारात्मक कदम उठा सकते हैं। तो आपके लिए जो उपाय है कि आप हर मंगलवार को एक बजरंग बाण का पाठ अवश्य करें। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृषभ राशि के जो जातक हैं उनके लिए विदेश से कोई रिश्तेदार उपहारों के साथ आपसे मिलने आ सकता है, जिससे मिलकर आपको अच्छा महसूस होगा। करियर को लेकर सतर्क रहने की जरूरत है। कार्यक्षेत्र पर चीजों को अपने अनुकूल करने के लिए चालाकी और दृढ़ निश्चय की आवश्यकता होगी। पढ़ाई में आने वाली समस्याओं को जटिल बनने से पहले ही समाधान करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और यह सप्ताह सेहत के लिहाज से संतोषजनक रहेगा। तो आपके लिए शुभ उपाय बताने जा रहे हैं, आप नित्य प्रति भगवान शिव को जल चढ़ाएं। अब आते हैं मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के जो जातक हैं उनको पढ़ाई में वांछित प्रदर्शन के लिए आपको कठिन मेहनत की आवश्यकता है। परिवार के साथ समय बिताने से आपको अपार संतुष्टि मिलेगी। सेहत को लेकर समय कठिन रहेगा और सेहत से जुड़ी कोई ना कोई समस्या भी हो सकती है, इसलिए सतर्क रहें। प्रेम संबंधों के लिए समय अनुकूल चल रहा है, इसलिए अपने साथी के साथ अधिक से अधिक समय बिताकर संबंधों को मजबूत करने की कोशिश करें। इस हफ्ते आपका झुकाव अध्यात्म की ओर होने वाला है। तो आपके लिए शुभ उपाय है, आप नित्य प्रति भगवान शिव को दूध मिलाकर जल दें। अब आते हैं कर्क राशि। तो कर्क राशि के जो जातक हैं उनको कैरियर को लेकर समय बहुत अच्छा चल रहा है। इस सप्ताह आप करियर में सब वो हासिल करने में कामयाब होंगे जो आपने तय किया है। अपने बारे में किसी की टिप्पणी के चलते सोचने को मजबूर हो सकते हैं। कुछ अवसर जिनका आप लंबे वक्त से इंतजार कर रहे हैं उनके मिलने में अभी समय लग सकता है, इसलिए आपको धैर्य बनाए रखना है।
आपके साथी के द्वारा किया गया वादा निभाने के कारण आपका मूड काफी अच्छा रहेगा और इस सप्ताह अपना वाहन किसी को देकर आपकी उसकी मदद कर सकते हैं। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप नित्य प्रति सिंदूर का टीका अपने मस्तक पर लगाएं। तो अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि के जो जातक हैं उनके लिए प्रेम की तलाश कर रहे लोगों को प्रयास सफल होंगे। वह किसी से अपने प्रेम का इजहार भी कर सकते हैं। इस हफ्ते किसी सामाजिक समारोह में भाग लेने की संभावना है। इस सप्ताह किसी प्रॉपर्टी के विशेष मामले को लेकर की गई बातचीत आपके रुख को स्पष्ट कर सकती है। खान-पान पर नियंत्रण रखना आपकी सेहत के लिए अच्छा है। आप आनंद उठाने में सफल होंगे और धन हानि की आशंका है। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप नित्य प्रति श्री सूक्त का पाठ करें। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि वाले इस सप्ताह आप अपने प्रयासों से वित्तीय मामलों को संतोषजनक समाधान करने में सफल होंगे। सेहत से जुड़े किसी व्यायाम को करने से संतुष्टि मिलेगी। घर पर अनावश्यक तनाव से बचने के लिए समय रहते जीवन साथी के मूड को ठीक करने की कोशिश करें। किसी नई जगह जाते समय रास्ता भटकने की आशंका है, इसलिए सतर्क रहें। किसी निर्णय को लेने से पहले दूसरों की सहमति जरूर लें। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप किसी गरीब के लिए छाता दान करें। अब आते हैं तुला राशि। तो तुला राशि के जो जातक हैं उनके लिए धन संबंधित मामलों के लिए यह सप्ताह भाग्यशाली रहेगा और आपको लंबे समय से चली आ रही आर्थिक समस्याओं के जल्द ही दूर होने की संभावना है। किसी पुरानी बीमारी से जल्द छुटकारा मिलने की भी संभावना है। सामाजिक मोर्चे पर किसी ऐसे मुद्दे को लेकर उत्साह का माहौल रहेगा जिसे लेकर आप काफी चिंतित महसूस कर सकते हैं। विदेश से संबंधित कोई असाइनमेंट मिल सकता है जिसके चलते आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ावा होगा। तो आपके लिए शुभ उपाय है आप नित्य प्रति गाय के लिए गुड़ और रोटी खिलाएं। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनके लिए प्रेम और धन से संबंधित मामलों के लिए यह सप्ताह भाग्यशाली रहेगा। पिछले किए गए किसी निवेश से अच्छे रिटर्न्स के मिलने की संभावना है। करियर को लेकर समय अच्छा चल रहा है और इस सप्ताह कार्य क्षेत्र पर आपका प्रदर्शन भी काफी अच्छा रहेगा। प्रेम संबंधों के लिए सप्ताह रोमांचक रहेगा। जीवन में पुराने प्यार के वापस आने से उत्साहित महसूस करेंगे, लेकिन अति हर चीज की बुरी होती है, इसलिए अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए हमेशा इस बात का विशेष ध्यान रखें और अपने घर पर एक घड़े में भरकर गंगा जल रखें। आपके लिए ये शुभ उपाय है, गंगा जल रखना बहुत ही श्रेयस्कर रहेगा। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं कारपोरेट के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रयास कर रहे लोगों को नए मौके मिलने की संभावना है। इस सप्ताह धन संबंधित मामलों को लेकर जागरूक होंगे और कुछ महत्वपूर्ण काम के लिए पैसे बचाने की कोशिश भी करेंगे। सेहत को लेकर यह सप्ताह आपका अच्छा साबित होगा और सेहतमंद रहने के लिए नियमित व्यायाम या कुछ शारीरिक गतिविधि शुरू कर सकते हैं। आपके लिए शुभ उपाय है भगवान शनिदेव को नित्य प्रति प्रणाम करें। अब आते हैं मकर राशि। तो मकर राशि इस समय आप अपने करियर को लेकर काफी फोकस हैं। करियर में आगे बढ़ने के लिए कार्य क्षेत्र पर अपने सीनियर्स को प्रभावित करने का हर मुमकिन प्रयास करेंगे। अच्छे वित्तीय प्रबंधन के चलते आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और इस सप्ताह सेहत को लेकर समस्या भी हो सकती है। जरूरत से ज्यादा चीजों को करने के कारण सेहत के प्रति लापरवाह भी हो सकते हैं, इसलिए स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सतर्क रहना आपके लिए आवश्यक है। और आपके लिए शुभ उपाय है कि आप हनुमान बाहुक स्तोत्र का पाठ करें। अब आते हैं कुंभ राशि। तो इस सप्ताह कुंभ राशि वाले किसी सौदेबाजी को करने में आप खुद को मजबूत स्थिति में पाएंगे। पढ़ाई पर ध्यान देने की जरूरत है। प्रतियोगी परीक्षा में सफल होने के लिए एकाग्रता के साथ मेहनत करना समय की मांग है। इस सप्ताह फिजूल खर्चों को कम करना धन की बचत करने में मददगार साबित होगा। परिवार में अपना स्थान बनाने के लिए आपको थोड़ा कठोर होना पड़ सकता है। इस सप्ताह आपके प्रयासों के चलते सेहत अच्छी रहेगी। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप शनिवार को अपने वजन के बराबर अन्नदान करें। अब आते हैं मीन राशि की तरफ। तो मीन राशि के जो जातक हैं, इस सप्ताह किसी ऐसे व्यक्ति से मिलने का मौका मिल सकता है जिसका आप लंबे समय से जानते हैं और घर के लिए जल्दी ही किसी बड़ी चीज की खरीदारी की संभावना है। पिछली की गई बचत से इस सप्ताह आप खुद को मजबूत आर्थिक स्थिति में पाएंगे। घर पर किसी तनावपूर्ण स्थिति को अच्छे से संभालने में सफल होंगे और कार्य क्षेत्र पर किसी नए व्यक्ति को चीजें सीखना हमेशा मुश्किल हो सकता है, लेकिन धैर्य रखने से चीजें हमेशा बेहतर रहती हैं। तो आपके लिए शुभ उपाय है आप अमा-, अमावस्या को गंगा में कच्चा दूध, तिल, जौ, चावल के साथ चढ़ाएं। आपके लिए बहुत शांति मिलेगी। तो ये था आपकी राशि से जुड़ा भविष्यफल। अब नजर डालते हैं सितंबर माह में पांच ग्रहों का परिवर्तन किस राशि पर होगा ज्यादा असर। तो सितंबर माह में शुक्र, मंगल, सूर्य, गुरु और बुध ग्रह अपनी राशि बदलेंगे। दिलचस्प बात यह है कि इन पांच ग्रहों में दो ग्रह एक ही दिन राशि परिवर्तन करेंगे। ग्रहों के राशि परिवर्तन का सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ता है। यहां प्रस्तुत है संक्षेप में जानकारी। मंगल।
तो सितंबर में मंगल का राशि परिवर्तन होगा। मंगल 6 सितंबर को कन्या राशि में गोचर करेंगे और मंगल ग्रह के राशि परिवर्तन का सबसे अधिक प्रभाव मेष और कन्या पर पड़ेगा। दूसरा ग्रह है शुक्र। तो 6 सितंबर को शुक्र अपनी राशि परिवर्तित करते हुए तुला राशि में गोचर करेंगे और तुला राशि में शुक्र के गोचर का वृषभ, कुंभ और मकर राशियों को शुभ लाभ मिलेगा और शुक्र ग्रह की दो राशि वृष और तुला पर भी राशि परिवर्तन का पूर्ण असर पड़ेगा। गुरु, तो गुरु राशि का जो परिवर्तन है, देवगुरु बृहस्पति का भी राशि परिवर्तन सितंबर माह में होने जा रहा है। देवगुरु बृहस्पति 14 सितंबर 2021 को मकर राशि में गोचर करेंगे। इससे कर्क और मकर राशि के जातकों पर शुभ प्रभाव पड़ेगा। सूर्य, तो सूर्य देव का राशि परिवर्तन, सूर्य 17 अगस्त को सिंह राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां पर मंगल और बुध पहले से ही विराजमान हैं। इसके बाद सूर्य 17 सितंबर को सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में गोचर करेंगे। सूर्य का यह राशि परिवर्तन कई राशियों पर प्रभाव डालेगा और बड़ा फायदा कुंभ राशि और वृषभ राशि को मिलेगा। अगला जो ग्रह है बुध। बुध राशि का जो परिवर्तन है, बुध अपनी राशि परिवर्तन करते हुए 22 सितंबर को तुला राशि में गोचर करेंगे और बुध के इस राशि परिवर्तन से भी सभी 12 राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन इसका ज्यादा फायदा तुला, धनु, मकर को मिलेगा। नमस्कार, ओम नमः शिवाय। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले सप्ताह आपके नए राशिफल के साथ। मंत्रार्था सफला सन्तु, सफला सन्तु मनोरथा, शत्रूणां बुद्धिनाशाय मित्राणां उदयस्तव।